वक्त हो गया है वी आईपी शेयर जानने का के अचीव हुए हैं लेकिन अब मैं वापस ही से रिडेट कर रही हूँ और मेरा अब जो टागिट है वो 3360 का है समय सीमा एक महीने की रखी जा सकती है अब अगर इस कंपनी की हम बात करें और फर्णामेंटल्स की बेसिकली बात करें तो कंपनी मैनुट्र करती है हाई क्रोम म चैनल यंटिर्म कॉत्र है देखा जाए तो यह लोग-मीजन एक तरह से बनाते हैं मिल लाइनल्स का जो काम होता है वो बहुत इंपोर्टेंट रहता है क्योंकि वह जो भी वेर एंटियर किसी भी मिल्स को होते है उससे वो प्रोटेक्ट करते हैं मिल्स शेल को को भी वेर ए मिन लाइनर पश्द आती है, कमपनी के पसंद आने के पीछे बहुत चांदाल नतीजे हैं, जो कमपनी ने पोस्ट किये हैं, अर्यायजेशन कमपनी के काफी सॉलिद हुए हैं, और दुसरी तरफ देखा जाए तो कंपनी ब्राउन फिल्ड एक्सपेंशन भी कर रही है नॉन ग्राइडिंग मीडिया में तो मुझे लगता है वो भी अच्छा यहां पे एक्सपेंशन रहेगा और कंपनी को आगे फाइदा देता हुआ नजर आएगा आगे हम और बात करें कंपनी की तो बैलन शीट काफी ज़्यादा है और मिल लाइनर कैपैसिटी जिस तरह से वो रैंप अप हो रही है मुझे लगता है कंपनी वापत से बढ़िया कस्टमर एक्वाइर करती भी नजर आएगी और आगे जाते वे कंपनी के फिनाइशन और भी मजबूत होते वे नजर आएंगे तो AIA Engineering काफी जादा पसंद आता है 3360 के टार्गिट के लिए एक महिने से दो महिने की समय सीमा को भ्यान में रखते वे खरिदारी करने की चला है एक महिने के लिए AIA Engineering 3360 के टार्गिट के लिए इन्वेस्टर्स इसमें निवेश कर सकते हैं शुक्रिया आस् आपने वक्त निकाला